सूरत के शातिर अप्राधी वसिम बिल्ला की नवसारी में गोली मार कर हत्या गुजरात के नवसारी में बिती रात करीब दस बजे सूरत के वसिम बिल्ला की गोली मार के हत्या कर दी गई शातिर वसिम बिल्ला पे सूरत में कई मामले दल्ज है जिसमें हाई कोट ने उसे सूरत से तड़ी पार किया है जिसके चलते फिलाल वो नवसारी में रहता था गुजरात के नवसारी में च्छापरा रोड विस्तार में सुरत के शातिर अपराधी वसिम बिल्ला रोज की तरह रात को जीम से निकल कर घर की तरफ जाने के लिए अपनी कार में बैठा तबी तीन से चार लोग वहां आएं और उसे ड्राइविंग सीट पे ही करीब से गोली मार कर फरार हो गए खून में लटपत वसीम को अस्पतार ले जाया गया जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोशित किया एक्टिंग का शोक रखने वाला वसीम पहरे टीवी सीरियलों में बतौल सहक अलाकार काम कर चुका है हीरोगीरी करते करते कई छोटे बड़े अपरात करने वाले वसीम के खिलाप सूरत के महीधरपुरा, अठवा व अडाजन ठानों में कई मामले भी दर्ज हो चुके है फिलाप सूरत से तड़िपार वसीम नवसारी में रहते हुए जमीन के लेंदेन और मस्दे सुलजाने का यानि मांडवली का काम करता था वसीम को मारने के लिए आए हत्यारों ने पांच राउंड फाइरिंग की फिलाप नवसारी पुलीस जीले भर में कॉम्बिंग कर वसीम के हत्यारों को पकड़ने के लिए जुच चुकी है आज रात करीबन साड़े दस से ओने ग्यारा का बीच में छापरा रोड नवसारी जहाँ बॉस जीम करके जो पलेस आई हुए तो तीन से चार अन्नोन परसन ने उसके ओपर फायर कर दिया था और उसी की उसको वही पर मौत उसका निपजा दिया था जिस सिलसले में उसको पहले औरेंज ऑस्पिटल में सारवार के लिए बेजा गया था वहाँ उसको dead declare करते हुए फिर उसकी dead body को civil hospital में बेजा गया है इस सिलसिले में मरन जनार का जो भाई है फिरोज फिरोज गुलाम शेक उनकी फर्यात नौसारी रूरल पोलीस टेशन के द्वारा इंडियन पिनल कोर्ट 302 के तहत रजिस्टर की गई है और यह जो वसीम बिल्ला है सूरत में काफी offences में भी पोलीस के द्वारा पकड़ा गया था और लास्ट में हाई कोट ने उनको सूरत सीटी में एंटर ना करने का order दिया हुआ था जिसकी वज़े से वो नौसारी में रहने के लिए आया था नौसारी में रंगून नगर में रहता था और जीम छापरा रोड पर करने के लिए जाता था और आज यह हादसा यहाँ पर छापरा रोड पर हुआ है चिस सिलसले में नौसारी रूरल पोलीस ने ओफेंस रेजिस्टर कर दिया है अभी कॉमिंग, गेस्टाउस चेकिंग, दावा चेकिंग और वाहन चेकिंग सारी एक जिला में पूरी रेंज में दिया गया है और इनकी किन-किन लोगों के खिलाब दुश्मनी थी उसके बारे में भी खानगी तेकिकात की जा रही है ताकि येल कल पिसकोने उसको पक्रा जा सके